गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल सर? ठीक है, चलो जी। तो यहाँ तक तो बात समझ में आ गई होगी आपको, कहाँ तक कि मैंने आपको बताया कितने चैप्टर्स है और हमको तैयारी किस तरह से करनी है। सर तो आज से एसएफएम स्टार्ट होगा? नहीं, मैंने आपको पहले ही कह चुका हूं कि एसएफएम तो तब स्टार्ट होगा जब आपको चीजें समझ में आएगी। एसएफएम एडवांस लेवल है फाइनेंशियल मैनेजमेंट का, और नो डाउट फाइनेंशियल मैनेजमेंट में आप बहुत अच्छे हो सकते हो, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं मेरे जिनको फाइनेंशियल मैनेजमेंट में अच्छा होल्ड नहीं था। अगर फाइनेंशियल मैनेजमेंट में अच्छी होल्ड नहीं है तो भाई एसएफएम तो वैसे भी समझ में नहीं आना है। तो मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपको कुछ नहीं आता। वाह सर, मजा आ गया। हम्म, आपको कुछ नहीं आता, इवन आपको प्रेजेंट वैल्यू और फ्यूचर वैल्यू भी नहीं आती। अब कुछ बच्चे बड़े इंटेलिजेंट हो गए और कुछ बच्चों को ऐसा था प्रेजेंट वैल्यू क्या, वो तो हम अभी निकालेंगे बेटे, आगे समझ में आ जाएगी सारी बातें। प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, जिन लोगों को एक्सपर्ट नॉलेज है वो गलतफहमी में ना रहे, आ, नहीं तो होगा क्या, नहीं तो आगे दिक्कत हो जाएगी। It means आप भी जिनको एक्सपर्ट नॉलेज है, जो बहुत अच्छे थे सीए इंटर में, जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट में बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट थे, उनसे भी थोड़ी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज ये बेसिक ऑफ फाइनेंस की Classes देखोगे। सर बेसिक ऑफ फाइनेंस का कोई चैप्टर है कि बुक में? बुक में कोई चैप्टर नहीं है। सर आपकी बुक में कोई चैप्टर है कि मेरी भी बुक में कोई चैप्टर नहीं है। मैं सीधा किसी, और आपको क्या, आपको सिर्फ कॉपी में लिखना है। जितने भी मैं एग्जाम्पल्स करवाऊंगा उस एग्जाम्पल से एक भी क्वेश्चन नहीं आने वाला एग्जाम में। जो भी है वो कहां से है, वो सीए इंटर वगैरह के उठाया हूं। लेकिन इस क्लास के बिना, मैं फिर से समझना, बेसिक ऑफ फाइनेंस के बिना आपसे कोई भी क्लास नहीं होने वाली, ना फॉरेक्स, ना डेरिवेटिव, ना portfolio management. It means sir आप जो भी पढ़ा रहे हो ये उस पर्टिकुलर चैप्टर में पढ़ा देते तो दिक्कत क्या है? दिक्कत बस इतनी सी है कि कोई एक चीज नहीं है। जैसे स्टैंडर्ड डेविएशन, मैं नाम ले रहा हूं स्टैंडर्ड डेविएशन, वो डिटेल में पोर्टफोलियो में, पर वो कहीं ना कहीं डेरिवेटिव में भी आया, फॉरेक्स में भी आया। बीटा, बीटा कहां पढ़ना है? बीटा पढ़ना है आपको, टेक्निकल शब्द यूज कर रहा हूं अभी इग्नोर करते हुए चलना। बीटा कहां पढ़ना है? पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पे, पर वो डेरिवेटिव में भी यूज हुआ। तो कुछ चीजें जो सारे चैप्टर्स में यूज होने वाली उसको मैं यहां डिस्कस करने वाला हूं। पहली बात समझ लो, ये बेसिक ऑफ फाइनेंस क्या है, कुछ नहीं है। एक तो मुझे आपको याद दिलवाना है कहां का, सीए इंटर का। दूसरी, इस चैप्टर में, इस, इस चैप्टर के थ्रू मुझे वो चीजें समझा देनी है पहले से एडवांस में, जो हर चैप्टर में कहीं ना कहीं यूज होने वाली है, बस। और बेसिक ऑफ फाइनेंस में कुछ नहीं पढ़ेंगे।
ठीक है। और सुनो, इसको छोड़ नहीं सकते। आप सोच रहे कि चलो पहला हम डेरिवेटिव ही कर लेते हैं तो खेल खत्म हो जाएगा। आगे फिर मैं जब वहां पढ़ाते रहूंगा तो मैं कहूंगा याद करो बेटे, वो मैं बेसिक ऑफ फाइनेंस में पढ़ाया था, आपको याद ही नहीं रहेगा। तो बच्चों ये पढ़ना ही पड़ेगा आपको। लिखोगे चैप्टर का नाम, चैप्टर का नाम नहीं, सिर्फ ऐसा लिख दो बेसिक, चैप्टर नंबर वन तो आपका डेरिवेटिव होगा, basic of finance, basic of finance. अब इसके अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना है वो जरूर लिखवा देता हूं मैं। फर्स्ट आपको पढ़ना पड़ेगा time value of money. Sir क्या पागलपन है, टाइम वैल्यू ऑफ मनी मतलब सर सीए फाउंडेशन में पढ़ा, गुड, सीए इंटर में भी पढ़ा और फाइनल में भी वही चीज। हाँ बेटे, जिनको ऐसा लगता है कि वो टाइम वैल्यू ऑफ मनी में एक्सपर्ट है वो इस टॉपिक को इग्नोर करके आगे चल, फास्ट फॉरवर्ड को तो ऑप्शन दिया है मैंने, ठीक है, आप सीधा आगे जा सकते हो और टाइम लाइन भी दे रखा है आपको, ठीक है, पर मैं पढ़ाऊंगा तो ऐसे time value of money. Sir इसके अलावा क्या है, इसके बाद अलावा हम पढ़ेंगे फिर cost of capital. Sir KD, KE, KP ये सब पढ़ाओगे क्या? नहीं बेटे, कॉस्ट ऑफ कैपिटल बताऊंगा, weighted average cost of capital क्यों बताऊंगा सर? याद करो बुक वैल्यू, मार्केट वैल्यू, ऐसा कुछ। इसकी वजह यह है कि यार मेरा मर्जर एंड एक्विजिशन में ये काम आने वाला cost of capital and corporate valuation करके एक चैप्टर उसमें काम आने वाला सर जी, तो एक आइडिया हो जाए हमको। Third, concept of net present value. Sir capital budgeting पढ़ के आ रहे हैं हम लोग। हाँ जी मुझे मालूम है, पर थोड़ा बहुत आइडिया मैं जरूर दूंगा यहाँ। पॉइंट नंबर फोर, इस, इन सारी चीज़ों का यूज मेरे एसएफएम में होने वाला है, ठीक है जी, okay. Concept of NPV. Sir इसके बाद बोलो क्या पढ़ाने वाले हो? NPV, net present value.
Valuation of security. हद हो गई सर, सिक्योरिटी वैल्यूएशन तो चैप्टर ही है ना, तो फिर आप वैल्यूएशन ऑफ सिक्योरिटी यहां कहां से आ गया? बेटे छोटी सी चीज समझाऊंगा ना, क्योंकि अगर मुझे डेरिवेटिव पहले पढ़ाना तो वहां भी सिक्योरिटी की वैल्यू निकालने की छोटा सा पॉइंट आता है, तो फिर उसके लिए मुझे सिक्योरिटी वैल्यूएशन पहले पढ़ाना पड़ेगा। लेकिन जब मैं सिक्योरिटी वैल्यूएशन पढ़ाऊंगा तो वहां बीटा जाएगा, तो प्रॉब्लम तो फंसी हुई है ना। तो जो चीजें यूज होने वाली है कहीं ना कहीं वहां, हालांकि इसका तो बड़ा सा बड़ा बड़ा चैप्टर है, पर यहां दो चार पांच मिनट खर्च कर लोगे तो क्या हो जाएगा, ठीक है। फाइव सर, इसके बाद क्या पढ़ेंगे? Concept of standard deviation. Sir ये स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना तो आता है, निकालना तो बेटे छोड़ो, निकालना तो हमको भी आता था। बहुत सारी चीजें, कॉस थीटा साइन थीटा पढ़ा है आपने? हाँ सर पढ़ा है। निकालना आता था? हाँ। कभी सोचा उसका कहाँ यूज होने वाला है? स्टैंडर्ड डेविएशन भी आपको निकालना आता है, कैलकुलेट करना आता है, पता भी है उसका यूज कहाँ होने वाला है। उसका यूज होने वाला शेयर मार्केट में, उसका यूज होने वाला म्यूचुअल फंड में, उसका यूज होने वाला पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में। और इस स्टैंडर्ड डेविएशन की हेल्प से हम डिसाइड करेंगे कि हमें शेयर खरीदना चाहिए, नहीं खरीदना चाहिए, पैसा कहां लगाना चाहिए, पैसा कहां नहीं लगाना चाहिए। सिर्फ ये, ये बड़े काम की चीज है, आपने इसको हवा में पढ़ा होगा, मतलब सिर्फ कैलकुलेशन, कैलकुलेशन नहीं बेटे, यूज है इसका, जबरदस्त यूज है। अच्छा सर, हाँ ओके सर। सिक्स, इसके बाद नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। सर ये क्या है? मैंने कहा ना बहुत सारी चीजें जो आपने पढ़ा है, जेड टेबल, लॉग, लॉग सुना, लॉग, हाँ सर पता है लॉग, क्या कर, क्या यूज क्या है उसका, लॉग करते क्या है उससे? एक साइंस वाले से मैंने पूछा था यार ये लॉग, लॉग करोगे क्या, ये लॉग करते हो आप, एंटी लॉग, लॉग होगा क्या, होता क्या? बोले पता नहीं हम लॉग, मैंने कहा ये जो वैल्यू आता ना लॉग का, ये वैल्यू लॉग का वैल्यू माइनस में नहीं होता, ये लो, तो इसका लॉजिक क्या, यूज क्या है?
हद हो गई। बोलते हैं क्या यूज हमको, क्या हम तो देख लेते हैं टेबल से और लिख देते हैं, बस बात खत्म। यही तो दिक्कत है, बस इसलिए तो मैं यहाँ हूँ आपके सामने। ठीक है सर, हो गया है क्या? अब जगह है आपके पास, जगह निकाल लेंगे, बना लेंगे जगह। कितने पॉइंट हो चुके हैं सर? छः हो गए। Point number seven, Sensex and Nifty. हाँ सर, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है। Sensex, Bombay stock exchange, Nifty, ये क्या कॉन्सेप्ट्स हैं? हाँ बेटे, और अगर मैं कहूं कि हर जगह आपको सेंसेक्स निफ्टी का यूज होने वाला है हमारे चैप्टर्स में, यस, तो ये हमको पढ़ना पड़ेगा, पूरा स्टॉक एक्सचेंज ही तो पढ़ना है, तो हमको समझना पड़ेगा। इसलिए नहीं कि यार मुझे आपका टाइम पास करवाना है, इसलिए नहीं कि आपको नहीं चलो मैं शेयर ट्रेडिंग करना सिखाता हूं, मुझे नहीं सिखाना ट्रेडिंग करना कि हम शेयर खरीदे कैसे, शेयर बेचे कैसे, डेरिवेटिव मार्केट में कैसे जाए, या फिर हम ऑप्शन और फ्यूचर और जमाने भर की चीजें मैं आपको नहीं देना चाहता प्रैक्टिकल नॉलेज, वो सब सीख लोगे साहब, एग्जाम पास करना। तो पहला जो मेरा टारगेट रहेगा, ये मैं कभी भी कोई भी चीज टाइम पास के लिए नहीं पढ़ा रहा हूं, पहला जो टारगेट रहेगा वो टारगेट रहेगा मुझे आपको पास करवाना है, मेरी जिम्मेदारी, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी। ट्रेडिंग कैसे करना है और शेयर कैसे खरीदना है, शेयर कैसे बेचना है, उसके लिए अलग से मैं आपको समझा दूंगा। और जरूरत नहीं है आपको, आपके पास है नॉलेज, आप दस दिन में जो काम में, जो आप काम आप पूरा आप सोच रहे हो कि दो सौ ढाई, जितना भी दो सौ तीस घंटे में हम शेयर खरीदना बेचना, बेटे दो घंटे आप वन वीक अगर ट्रेडिंग करोगे तो बस होगा एक्सपर्ट। लेकिन उस एक्सपर्ट होने से आप पास नहीं हो जाओगे, पास होने के लिए तो भाई कुछ और ही बातें हैं, ठीक है। मैं फिर से बोल रहा हूं, मैं किसी को कुछ नहीं बोल रहा हूं, मेरी बात समझने की कोशिश करना। इससे हमें सर एसएफएम से हमें प्रैक्टिकल नॉलेज मिलता, कोई प्रैक्टिकल नॉलेज काम नहीं आएगा, प्रैक्टिकल नॉलेज वन वीक में मिल जाएगा आपको। यहां तो साहब आपको एग्जाम पास करना, प्रैक्टिकल नॉलेज से एग्जाम पास नहीं होने वाला है। बहुत सारे ब्रोकर का मेरे पास फोन आता है, बदकिस्मती से वो सीए नहीं है, और आप सीए बन गए तो भाई कितना टाइम लगेगा काम सीखने में। ठीक है sir, Sensex and Nifty idea दूंगा मैं आपको पक्का, ये मेरा यूज होने वाला कहीं ना कहीं। एट, कॉन्सेप्ट ऑफ बीटा। अच्छा सर, सर ये बीटा, ये अल्फा बीटा वाला है कि? हाँ बेटे अल्फा बीटा। अच्छा सर ये अल्फा बीटा का भी यूज है? हाँ भाई क्या बात कर रहे हैं। नहीं, Basic of currency. Sir basics of currency मतलब आ, यार हर चैप्टर में कहीं ना कहीं डॉलर यूज होगा, यूरो यूज होगा, पाउंड्स यूज होगा, जापानीज येन यूज होगा। तो अब उसमें एक डॉलर थोड़ा थोड़ा सा आइडिया मुझे देना पड़ेगा। हालांकि बहुत बड़ा चैप्टर पढ़ना फॉरेक्स, पर थोड़ा सा आइडिया यहां से मिल जाए ना तो फिर क्या मैं कोई भी चैप्टर करवाऊं, डेरिवेटिव करवाऊं तो यार डेरिवेटिव करवाऊं तो कम से कम वहां डॉलर्स आए तो आप घबराओ ना, पोर्टफोलियो करवा दूं तो कम से कम वहां यूरो वगैरह आएगा तो आप घबराओगे नहीं, बस इसलिए। ओके बस हो गया सर कि एसएफएम इसी में ख़त्म करेंगे? नहीं भाई, last point, last point number ten, और टेन करेंगे हम कॉन्सेप्ट्स ऑफ कंपाउंडिंग। बस खत्म बेसिक्स। और सर क्वेश्चंस किसमें से आएंगे, ये इसमें से कौन सा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए? कोई भी नहीं। सर इसमें से कौन सा इंपॉर्टेंट है? हर टॉपिक इंपॉर्टेंट है, मेरी बात समझो। एग्जाम में नहीं आने वाला है साहब ये टॉपिक, ये बेसिक ऑफ फाइनेंस। लेकिन एक बात है कि इन सब का यूज हर चैप्टर में बहुत ज्यादा होने वाला है, ज्यादा नहीं बहुत ज्यादा, बात समझ रही। टाइम वैल्यू, प्रेजेंट वैल्यू, पूरा एसएफएम प्रेजेंट वैल्यू से भरा हुआ, present value, future value, present value, idea तो हो। अच्छा सर हर चीज का यूज, हर चीज जो भी समझा रहा हूं मैं, ये चीजें बेसिक ऑफ फाइनेंस में क्यों डाला सुनना, क्योंकि इसमें से हर चीज का यूज हर चैप्टर्स में है, हर चैप्टर में यूज, इट मींस बड़ा सारा यूज है, बार बार चीजें आएगी, एनपीवी आएगा, सिक्योरिटी आएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन बार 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 आएगी, तो उसको हम पहले थोड़ा बहुत आइडिया ले लेते हैं और तैयार हो जाते हैं कि यार किसी भी चैप्टर में आ जाए हम तैयार हैं। ठीक, ओके सर स्टार्ट करें। मेरे ख्याल से लिख लिया होगा आपने। हाँ सर। और सुनो भाई, कॉपी बनानी है, चाहे मैं कितना भी आपको सॉफ्ट कॉपी दे दूं नोट्स का या फिर मैं हार्ड कॉपी प्रोवाइड करूं, वो मतलब नहीं बनता जब तक आप अपने हाथों से नहीं लिखोगे ना, इन सब चीज़ों का कोई मतलब नहीं। आपको कॉपी बनानी है एसएफएम का, रजिस्टर बनाना अच्छा सा। ठीक है, तो हम स्टार्ट कर रहे हैं। First time value of money.
क्या होता है Time Value of Money? अगर मैं ऐसा बोलूं तो ये आपकी भी इंसल्ट है और मैं पढ़ा रहा हूं तो ये मेरी भी इंसल्ट है। हाँ सर, ये तो बात सही बोल रहे हो। बस इतनी सी बात, सिंपल सी बात है। अगर मुझे आपसे पैसे वसूल करना है और मैं आपको दो ऑप्शन देता हूं, मुझे, मुझे आपसे फीस वसूल करनी है और मैं आपको दो ऑप्शन देता हूं, सर फीस कितनी है सर आपकी क्लास की? पांच हजार रुपए, सिर्फ पांच हजार रुपए। और ऑप्शन दो है, या तो आज पांच हजार रुपए दे दीजिए या तो तीन महीने बाद पांच हजार रुपए देना। बोलो कब देना चाहोगे? या तो आज पांच हजार रुपए दे दो या तो तीन महीने बाद पांच हजार रुपए दे दीजिएगा। कब देना चाहोगे सर? तीन महीने बाद। हाँ बेटे, हर बच्चा मुझे यही बोलेगा सर तीन महीने बाद। मेरी बात समझने की कोशिश करना, क्या दोनों की वैल्यू एक जैसी है? नहीं। मैं क्या चाहूंगा, आज पांच हजार रुपए मिलेगी तीन महीने, आज उसको मैं बैंक में जमा करूंगा तो उसकी वैल्यू, वो पांच हजार की वैल्यू तीन महीने बाद तो और वैल्यू बढ़ जाएगी ना। ओके, मतलब जो प्रेजेंट वैल्यू है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अभी पैसा मिलना हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है फ्यूचर की अपेक्षा। ये सब बेकार की बात है, ये कहानी वहानी आपको अच्छा लगता होगा आप लिख लीजिएगा। मैं जो है मैं सिर्फ काम की बात करूंगा, Time Value of Money मुझे पढ़ाना है फ्यूचर वैल्यू प्रेजेंट वैल्यू, पर मेरा तरीका अलग है। तो ठीक है सर, इस एक पैराग्राफ लिखवाइए ना। नहीं बेटे, वो ना तो वो आएगा पैराग्राफ एग्जाम में, ना तो हमारे काम का। मैं कुछ एग्जाम्पल्स लिखवाऊंगा और उस एग्जाम्पल से मुझे आंसर चाहिए, लिखते जाना। इसमें कुछ लिखवाने वाली बात नहीं है, कोई फॉर्मूला नहीं है, मेरी बात समझना, कोई फॉर्मूला नहीं है, बस सुनना है मेरी, मुझे ध्यान से। बस example number one, amount to be invested rupees one lakh. तो मुझे कितना रुपए इन्वेस्ट करना है आज? एक lakh. Amount to be invest rupees one lakh. ये कब की बात है? टुडे। आज इन्वेस्ट करना है एक लाख रुपए। ठीक है sir. Rate of interest ten percent per annum. Calculate Amount received with interest, amount received with interest if investment for 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 10 years, 20 years. हाँ जी, एक्सपर्ट हो कुछ बच्चों तो कैलकुलेटर चला लिए होगे, आंसर भी निकाल लिए होगे, मैं जानता हूँ ना बेटे, ठीक है, जैसी मर्जी। मेरा एक क्वेश्चन सुनोगे ध्यान से। सर जी मुझे पैसा बैंक में जमा करना है और बैंक में जमा कितना रुपए करना है, 1 लाख रुपए, और बैंक वाला देगा कितना पैसा, 10% देगा। अगर मैं एक साल के लिए पैसा जमा करूं तो बताओ कितना मिलेगा विथ इंटरेस्ट। 1 लाख रुपए जमा करता हूं बैंक में तो विथ इंटरेस्ट कितना मिलेगा सर? 1 लाख प्लस इंटरेस्ट, तो 1 लाख का 10% 10,000, तो सर टोटल मिलाकर आपको मिलेगा 1,10,000 रुपए। ठीक है, अगर 2 साल के लिए जमा करता हूं तो बोलो कितना, अगर 2 साल के लिए सर 1 लाख प्लस 10,000 प्लस 10,000 नहीं, हमेशा क्या चलेगा, कंपाउंडेड एनुअली। कंपाउंडेड एनुअली मतलब, मतलब इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट। इसका मतलब 1 लाख रुपए आज जमा करूंगा तो एक साल हो जाएगा तो कितना हो गया 10,000, मैं निकालूंगा नहीं, वो पैसा बैंक में ही जमा रहेगा। तो सेकेंड ईयर जो इंटरेस्ट मिलेगा वो 1 लाख पे नहीं मिलेगा, 1,10,000 पे मिलेगा। It means पूरा एफएम पढ़ा हुआ आपने या आप पढ़ रहे हो SFM, हमारा चलता कंपाउंडेड एनुअली, इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट। अगर क्वेश्चन में कुछ ना कहा जाए, सिंपल नहीं चलेगा, कंपाउंडेड चलेगा। ठीक, फर्स्ट एक ही साल के लिए पैसा जमा करूं तो कितना मिलेगा, 1,10,000। निकाला कैसे 1,10,000, लिखोगे मेरे साथ साथ। सर आज पैसा जमा कर रहे हैं, बिल्कुल, और सर फ्यूचर में मिलेगा, तो आप यही पूछ रहे हो ना फ्यूचर में कितना पैसा मिलेगा। हाँ बेटे हाँ मैं यही पूछ रहा हूँ। तो सर हम फ्यूचर वैल्यू बोल सकते हैं कि हाँ, और आज जो पैसा जमा कर रहे हैं उसको क्या बोलेंगे, प्रेजेंट वैल्यू, और जो फ्यूचर में मिलेगा उसको फ्यूचर वैल्यू, जो एक साल बाद मिलेगा वो एक साल बाद का फ्यूचर वैल्यू, ये दो साल का फ्यूचर वैल्यू, ऐसा करेंगे हम लोग। ठीक है सर, तो case number calculation of future value बनाओ बेटे, जल्दी जल्दी बनाओ। कैलकुलेशन ऑफ फ्यूचर वैल्यू। सबसे पहला केस फॉर वन ईयर। चलो जी बात को समझना, एक साल के लिए हमने इन्वेस्टमेंट किया, कितना रुपए इन्वेस्टमेंट हो रहा है, एक लाख, कितना इंटरेस्ट है टेन परसेंट, तो कितना मिलेगा एक लाख दस हजार। सर हो तो गया, निकाला कैसे ये बता दो। कुछ बच्चों ने ऐसा निकाला होगा, future value is equal to एक लाख प्लस दस परसेंट इज इक्वल, कैलकुलेटर उठाते हैं, एक लाख प्लस दस परसेंट, एक लाख दस हजार आंसर आ गया, जो कि मैथमेटिकली पूरी तरह से गलत है। क्यों गलत है? ये एक लाख प्लस दस परसेंट कैलकुलेटर में अच्छा लगता है बेटे, कैलकुलेटर में, लेकिन अगर वो आप आंसर शीट में लिखोगे ना जीरो नंबर देने वाला, एक लाख प्लस दस परसेंट तो कोई लॉजिक नहीं है ना यार। हाँ सर ऐसे नहीं करेंगे, गलत हो गया, ओके ओके मैं समझ रहा हूँ सर, इसको मिटाइए। चलो सर दूसरा तरीका बोलो, दूसरा तरीका फ्यूचर वैल्यू ऐसे निकालेंगे ना, future value is equal to एक लाख प्लस एक लाख इंटू टेन परसेंट। कोई दिक्कत की बात है क्या? नहीं नहीं सर, अब तो आ जाएगा। अब मैं ना कुछ एक फॉर्मूला बनाने की कोशिश करूंगा, सुनना।
एक लाख प्लस एक लाख इंटू ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो, ठीक है, दस परसेंट मतलब टेन डिवाइडेड बाय हंड्रेड। क्या मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, एक लाख इंटू वन, अगर कुछ नहीं है सामने इंटू वन करूँ तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। हाँ सर एक ही बात है। और एक लाख इंटू ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो, ठीक। अब भाई एक लाख और एक लाख कॉमन हो गए हैं तो हम ऐसे कर सकते हैं कि एक लाख इंटू वन पॉइंट, इन दोनों को जोड़ देते हैं वन जीरो, यस, तो आंसर कितना आ जाएगा एक लाख दस हजार। सर ये one point one zero, one point one zero तो एक जमाने से पढ़ रहा है, आधे से ज्यादा बच्चों का तो ये डाउट है सर टेन परसेंट लिखा है तो वन पॉइंट वन जीरो कहाँ से आया। मैंने पता नहीं एनपीवी का वीडियो डाला था यूट्यूब में, हद हो गई। बच्चे कहते हैं पॉइंट नाइन जीरो नाइन कहाँ से आता है, वन पॉइंट वन जीरो क्यों ले रहे हो जबकि दस परसेंट है। भाई वन पॉइंट वन जीरो तो डेरिवेशन से आ गया ऑटोमेटिक। फ्यूचर, ये कौन सा वैल्यू, फ्यूचर, फ्यूचर वैल्यू का फॉर्मूला क्या बन गया, प्रेजेंट वैल्यू वन प्लस आई भी लिख सकते हो, आर भी लिख सकते हो, हम आर लिखा करेंगे, वन प्लस आर, और फिर यहां दो साल हो तो दो हो जाता है। हाँ सर ये तो हमको आता है, यस। तो एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आपके सामने हो गया, Formula of future value. Single cash flows. Sir ये सिंगल कैश फ्लोज क्या है ये समझाऊंगा ना बेटे, रुक तो जाओ अभी थोड़ा सा रुको मैं समझाऊंगा। ठीक है सर, फॉर्मूला क्या बना, फॉर्मूला बना future value is equal to present value one plus R to the power N. ठीक सर, ये फॉर्मूला हमारा बचपन से देखा है। हाँ जी मुझे मालूम है, मैं अब थोड़ा सा स्पीड से चल रहा हूँ। चलो एक साल के लिए जमा किए तो future value is equal to एक लाख वन पॉइंट वन जीरो और एक ही साल है तो ऐसा लिख सकते हैं। तो बताओ कितना आ जाएगा रुपीस, एक लाख दस हजार। कोई दिक्कत की बात नहीं सर, अब तो हो सकता है फटाफट से, अब जल्दी जल्दी करते हैं। Case number two, for two years, अगर दो साल के लिए जमा करें तो, अगर दो साल के लिए जमा करें तो future value is equal to एक lakh one point one zero power two. ये पावर टू क्यों लिखा? This is compounded annually. Compounded annually समझ रहे हो ना आप? एक लाख प्लस दस हजार, तो पहले साल कितना हो गया? एक लाख दस हजार, और फिर इस पर लगता है ब्याज ग्यारह हजार, तो टोटल कितना आ गया? एक लाख इक्कीस हजार। मैं फिर से बोल रहा हूं कि भाई पहले साल कंपाउंडेड एनुअली बार बार ये यूज कर रहा हूं, पहले साल तो एक लाख पर इंटरेस्ट मिलेगा, पर दूसरे साल मिलेगा मतलब अगर मैं बैंक से पैसे निकाल लूं दस हजार तो बात खत्म, लेकिन मैं ये मान के चलता हूं बैंक से पैसा निकले नहीं निकलेगा, बैंक में जमा रहेगा पैसा, इसलिए दूसरे साल एक लाख दस हजार पर इंटरेस्ट लगेगा जो कि है ग्यारह हजार, तो टोटल कितना है? एक लाख इक्कीस हजार। हम इस फॉर्मूले के थ्रू भी कर सकते हैं। सर कैसे करते? कुछ बच्चे ऐसे भी करते हैं, सर एक लाख प्लस दस परसेंट प्लस दस परसेंट आंसर आ जाएगा। चेक करो कैलकुलेटर, एक लाख प्लस दस परसेंट प्लस दस परसेंट, वाह one lakh twenty one thousand. पर ये मैथमेटिकली आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता तो ठीक होता, पर एमसीक्यूज तो है नहीं है, तो आपको बनाना तो ऐसे ही पड़ेगा। आंसर इसमें भी one lakh twenty one thousand आएगा, इसमें भी आएगा, पर बनाना इससे पड़ेगा आपको। ठीक है सर, तो ये हमारे काम का नहीं है। अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं? कुछ बच्चे ऐसे करते हैं, एक lakh into one point one zero into one point one zero. Sir ये गलत है। यस, हम ऐसे नहीं करते, कैलकुलेटर की बात कर रहा हूँ, कैलकुलेटर में हम ऐसे करेंगे तो कुछ बच्चे ऐसे करते हैं one point one zero into one point one zero into एक लाख, हम ऐसे भी नहीं करेंगे। तो सर हम करेंगे कैसे? One point one zero into equal to, अगर इंटू इक्वल टू करता हूँ, स्क्वायर दिया है, one point one zero into equal to करता हूँ तो ऑटोमेटिक ये दो बार हो गया। अगर मैं one point one zero into equal to करता हूं कैलकुलेटर में तो ये इसके बराबर हो जाता है। One point one zero, one point one zero दो बार लिखने की जगह आप ऐसा कर सकते हो one point one zero into equal to और फिर इंटू क्या कर दो एक लाख, आंसर आ जाएगा। और आंसर कितना आएगा? One lakh twenty one thousand. ठीक है, बेसिक चीजें ये आपको आती है पर मैं आपको समझा रहा हूं।
इसको सॉल्व करना तो कर सकते हो, one lakh one point one zero into equal to, तो ये आ गया वन पॉइंट टू वन, तो ये यही आ जाएगा one lakh twenty one thousand. हालांकि इसका नाम क्या है, इसको बोला जाता है future value factor, future value factor बोलते हैं। वन पॉइंट वन आपने कैसे किया, one point one zero into equal to into एक लाख। कैलकुलेटर, कैलकुलेटर में आपने इस तरह से किया, इसको क्या बोला जाता है, फ्यूचर वैल्यू फैक्टर। अच्छा सर, केस नंबर थ्री, अगर इन्वेस्टमेंट करना होता फॉर कितना साल है, थ्री इयर्स, तो कितना आता, future value is equal to one lakh one point one zero, power क्या हो जाएगा थ्री। सीधा कैसे निकाल सकते हैं, अगर मैं इसको फ्यूचर वैल्यू फैक्टर में कन्वर्ट ना करूं तो मैं सीधा कैसे निकालता, मैं ऐसे निकालता one point one zero into equal to, into equal to किया तो ऑलरेडी कितने बार हो गया, दो बार, और एक बार इक्वल टू किया तो कितने बार हो गया, तीन लाख, तीन बार, इंटू क्या कर दूंगा मैं, एक लाख करके देखिए, one point one zero into equal to दो बार, इक्वल टू तीन बार, इंटू एक लाख, तो ये आ गया rupees one lakh thirty three thousand one hundred. Alternative आप इसको तोड़ के भी कर सकते हो, इसका मतलब सर, मतलब ये हुआ आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, one lakh into future value factor one point one zero into equal to equal to one point three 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 one, तो आंसर ये आता one lakh thirty three one hundred. मैं बार बार सर दो दो बार क्यों कर रहे हो बेटे, इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है फ्यूचर वैल्यू फैक्टर। अच्छा सुनो, क्या ये फ्यूचर वैल्यू फैक्टर है? हाँ। कितने साल का? दो साल का। क्या ये फ्यूचर वैल्यू फैक्टर है? हाँ। कितने साल का? तीन साल का। बचपन में टेबल भी हुआ करती थी, फ्यूचर वैल्यू फैक्टर पांच साल का बताओ, फ्यूचर वैल्यू फैक्टर तीन साल का बताइए। तो आपको जो टेबल दी जाती थी, मेरे पास टेबल है, आ, वो टेबल कहाँ मिलेगा, टेबल नंबर थ्री, थ्री तो प्रेजेंट वैल्यू का, ये भी प्रेजेंट, तो टेबल नंबर इधर ही आएगा, फ्यूचर वैल्यू पड़ा ना, ये है टेबल नंबर वन में आ जाइए। जैसे टेबल नंबर वन बुक के पीछे ये टेबल आपको दिख जाएगी, this is table number one. और ये future value factor, future value factor मैं कितने परसेंट पे देख रहा हूं सर? आप देख रहे हो टेन परसेंट पे। क्या आपको एक साल के लिए जमा करना पड़ा तो वन पॉइंट वन जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, दो साल के लिए जमा करना पड़ा तो वन पॉइंट टू वन, तीन साल के लिए वन पॉइंट थ्री थ्री वन, और सर चार साल के लिए जमा करना होता तो चेक करते हैं one point one zero into equal to कितने बार, दो बार, इक्वल टू कितने बार, तीन बार, इक्वल टू चार बार, one point four six four one, that's it. ये टेबल इस तरह से होती है फ्यूचर वैल्यू। ये ये बताता है कि अगर हम एक रुपया जमा करें बैंक में तो बताइए एक साल बाद कितना मिलेगा, एक रुपया दस पैसा। दो साल बाद कितना मिलेगा, one rupees one point two one, एक रुपये इक्कीस पैसा। ये है एक्चुअली फ्यूचर वैल्यू। अगर हम एक रुपया जमा करें आज तो दस साल बाद कितना मिलेगा, तो क्या करना है, दस परसेंट है और दस साल है, अगर हम एक रुपया जमा करें तो दस साल बाद हमें मिलेगा two point five nine three seven. बड़ा हेल्प हो जाता है। अब तो कोई भी पूछ ले कि सर अगर हम बैंक में एक रुपया जमा करें आज दस परसेंट के रेट से, बीस साल बाद कितना मिलेगा, ये दस परसेंट का रेट, ये बीस साल, सीधा सीधा आंसर आ जाएगा six point one one five nine. This is future value factor. ये टेबल क्या आपका पहले से देखा हुआ है? हाँ। क्या सर हमको भी सीए फाइनल के एग्जाम में दिया रहेगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। आपके एग्जाम में आपको किसी भी टाइप की टेबल नहीं मिलेगी। हाँ, ये हो सकता है कि क्वेश्चंस के नीचे ही इंफॉर्मेशन दे दी, ठीक है, पर आइडिया होना चाहिए फ्यूचर वैल्यू का, टेबल का, इसलिए मैं ही कर रहा हूं। और वही आपने यहाँ, इसलिए मैं बार बार फैक्टर निकाल रहा था। अब मैं फैक्टर नहीं निकालूंगा, हमें टेबल नहीं दिया रहता है। अगर हमें टेबल नहीं दिया रहता है तो ये टाइम पास हम नहीं करेंगे फ्यूचर वैल्यू फैक्टर निकालने का, कि हम सीधा सीधा क्वेश्चन बनाएंगे। यस, ये सीधा सीधा क्वेश्चन हो गया, कैलकुलेटर चलाएंगे, आंसर लाएंगे। तो कितने साल हो गए? तीन साल के लिए। अब केस नंबर फोर, अगर हम चार साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो, तो फ्यूचर वैल्यू is equal एक lakh one point one zero to the power four. कैसे सॉल्व करोगे? कुछ बच्चों का ऐसा है कि सर हम कर लिखेंगे one point one zero into equal to दो बार इक्वल टू तीन बार इक्वल टू चार बार। एक अल्टरनेटिव ये है, एक alternative one point one zero into equal to कितने बार हुआ? दो, फिर इंटू इक्वल टू करेंगे तो ऑटोमेटिक कितने बार हो जाएगा? चार। समझाता हूँ, अगर मैं करूं one point one zero into equal to एक बार इक्वल टू दो बार इक्वल टू तीन बार इंटू एक लाख, तो ये आ गया one four six four one zero, मतलब इंटू एक लाख तो करना ही पड़ेगा भाई। सर दूसरा अल्टरनेटिव क्या है? मैंने किया one point one zero into equal to, तो कितने बार हो गए? दो, पर मुझे पहुंचना है चार। जैसे ही हम इंटू करते तो पहले जितना हुआ उसका डबल हो जाता। सर बड़ा मुश्किल है, फिर से बोलो। अगर मैं one point one zero into equal to equal to ऐसा तीन बार कर लेता, फिर इंटू इक्वल टू करता तो तीन का डबल कितना हो जाता? छह, सीधा छह पे पहुंच जाता। और फिर इंटू इक्वल टू करता तो छह का डबल कितना हो जाता? बारह। अच्छा सर इसलिए आपने डबल कर दिया। यस, मैंने क्या किया one point one zero into equal to कितने बार हो गया था? दो, अब मुझे पहुंचना है चार, तो मैंने कहा बार बार इक्वल टू क्यों करूं, इंटू इक्वल टू कर देता हूं, तो यही आ गया। ठीक है सर चलेगा। और कुछ है कि और कितना साल बचा था, कहां तक हो चुका है सर? यहाँ तक हो, दस साल और बीस साल बचा हुआ। अब देखता हूं कौन पहले करता है। अगर दस साल के लिए हो रहा है तो, तो सर अब तो हम बना लेंगे। Future value is equal to एक lakh one point one zero power ten, answer चाहिए। एक तरीका क्या है? एक तरीका ये है sir, one point one zero into equal to दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ऐसा दस बार करेंगे। दूसरा तरीका क्या हुआ सर ये बताओ, one point one zero into equal to कितने बार हो गए? दो तीन चार पाँच, पाँच का डबल दस। सिंपल, ये ज़्यादा अच्छा ना ऐसा करने के अपेक्षा करके देखें क्या, one point one zero into equal दो तीन चार पाँच इंटू इक्वल टू दस इंटू एक लाख, तो ये आ गया हमारा आंसर।
Rupees two five nine three seven four. Okay sir, ये सब कैलकुलेटर है, पता लगा नोट्स में लिख दिया, हाँ, और नोट्स पता नहीं दूसरा बच्चा पढ़ा तो उसके होश उड़ गया कि ये लिखा, लिखवाया क्या है करके। ठीक है sir, and the last case number six for twenty years, अगर हम बीस साल के लिए जमा करें तो फ्यूचर वैल्यू इज एक lakh one point one zero power twenty. आप चलाओ दिमाग तो मानो, ये तो लास्ट है वैसे भी, अब देखता हूँ आप कैसे करोगे। सर ये बताओ आप कैसे करोगे, आप चलाओ तो दिमाग, मेरे पास तो बहुत सारे तरीके हैं और मैं होता तो मैं कैसे करता। One point one zero into equal to दो इक्वल टू तीन इक्वल टू चार इक्वल टू पाँच इंटू इक्वल टू दस इंटू इक्वल टू बीस। वाह sir, one point one zero into equal to दो तीन चार पाँच दस बीस इंटू एक लाख, तो ये आ गया six six seven two seven five zero ले लूँ, राउंड ऑफ कर रहा हूँ फाइव जीरो। सर कितने डिजिट तक राउंड ऑफ करना पड़ेगा, ये हर चैप्टर में बस समझाऊंगा। फॉरेक्स में राउंड ऑफ का अपना एक तरीका है, डेरिवेटिव में अपना एक तरीका है, ये मैं समझा दूंगा आपको, ठीक है। बाकी आपको जैसे करना कर सकते हो। ये क्या निकाला आपने सर, ये हमने निकाला फ्यूचर वैल्यू, ठीक है। यहाँ इस एग्जाम्पल में कोई दिक्कत है क्या? नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं। आगे चलते हैं, एग्जाम्पल नंबर टू, अभी भी बात फ्यूचर वैल्यू की है। We want to invest rupees twenty thousand. Sir इसको थोड़ा इजी करते हैं ना, कैलकुलेटर्स की कम से कम जरूरत है। Rupees one thousand per annum for four years. अब सुनोगे ध्यान से सर, हम कितना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं? हम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं हर साल एक एक हजार रुपए। हर साल मैं बैंक जाने वाला हूं और बैंक जाके एक हजार रुपया जमा कर दूंगा, फिर एक साल बाद फिर एक हजार रुपये जमा करूंगा, फिर एक साल बाद फिर एक हजार रुपये जमा करूंगा, फिर एक साल बाद एक हजार रुपये जमा करूंगा। तो चार साल में हजार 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 एक जैसा पैसा जमा कर रहा हूं, उसको ना एक शब्द दिया जाता है, यूज किया जाता है एन्युटी। एन्युटी का मतलब होता है हर साल जमा किया जा रहा है। यहां ऐसा नहीं हो रहा था। पिछले एग्जाम्पल में क्या हो रहा था, पिछले एग्जाम्पल जो मैंने दिया था उसमें आप एक साथ आज ही पूरा की पूरा पैसा जमा कर रहे थे। कितना रुपए जमा कर रहे थे? एक लाख रुपए। पर बेटे ऐसा होता ना, कभी-कभी बैंक में जाकर हम बोल रहे हैं कि हम हर साल जमा करेंगे और ज्यादा जमा नहीं करेंगे, हम बैंक वाले से बोल रहे हैं हम एक एक हजार रुपए जमा करेंगे साहब, हर साल जमा करेंगे। कितने साल तक जमा करेंगे? चार साल तक। बैंक मुझे ब्याज कितना देगा? ब्याज का तो रेट ही नहीं लिखा। We want to invest rupees one lakh per annum for four years at the rate ten percent per annum from beginning of year 1. Calculate total amount with interest after लिखूंगा ना तो कंफ्यूज हो जाओगे। At the at the end of year four. Simple सा क्वेश्चन है, बैंक, बैंक वालों से क्या पूछ रहा हूँ? मैंने कहा बैंक, बैंक सुनो ना बैंक, तो बैंक बोलती है हाँ जी क्या प्रॉब्लम है। मैंने कहा मैं आपके यहाँ अभी तो पैसे नहीं हैं, मैं अगले साल की एक तारीख से आऊँगा। मतलब सर ईयर एंड बोलते हो, हाँ ईयर एंड से एक तारीख को आऊँगा, एक हज़ार रुपये जमा करूँगा, फिर ईयर एंड में आऊँगा, फिर एक हज़ार रुपये जमा करूँगा, कुछ पैसे नहीं ले जाऊँगा आपके यहाँ से, फिर एक हज़ार रुपये जमा करूँगा, फिर लास्ट में भी एक हज़ार रुपये जमा करूँगा। जिस दिन जमा करूँगा वो सब की सब चार साल बाद मेरे पास पैसा कितना जमा हो जाएगा टोटल मिलाकर मेरे बैंक में। It means this is annuity. अगर मैं पैसे जमा करते जाऊं तो कितना हो जाएगा, मैं समझा रहा हूं आपको, शायद समझ में आ जाएगी बात। सर सिचुएशन क्या है? सिचुएशन ऐसी है एक्चुअली, ये जीरो पीरियड हुआ, ये फर्स्ट ईयर, ये सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर और ये फोर्थ ईयर। और जो मैं पैसे जमा कर रहा हूँ, कितना रुपए जमा कर रहा हूँ, यहाँ जमा कर रहा हूँ एक हज़ार, यहाँ भी जमा कर रहा हूँ एक हज़ार, यहाँ भी जमा कर रहा हूँ एक हज़ार, और यहाँ भी कितना जमा करूँगा एक हज़ार। सवाल ये है कि ये सब मिलाकर बोलो यहाँ कितना पैसा जमा हो जाएगा और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है। रेट ऑफ इंटरेस्ट है टेन परसेंट पर एनम। सोच के बताओ कि इस एक हज़ार पर इंटरेस्ट कितने साल तक मिलेगा, एक साल, दो साल, तीन साल। It means ये जो एक हज़ार रुपये मैं जमा करूंगा, जो फर्स्ट ईयर के एंड में जमा कर रहा हूं, एंड बोलेंगे ये फर्स्ट ईयर का एंड, जो फर्स्ट ईयर के एंड में जमा कर रहा हूं उस पर इंटरेस्ट कितने, तीन। और सर इस पे इंटरेस्ट दो साल का, और इस पे इंटरेस्ट एक साल का, और इस पे तो इंटरेस्ट अभी मिलना ही नहीं, अभी जमा किया। मैं ये पूछना चाहता हूं कि बताओ चार साल में टोटल मिलाकर कितना पैसा जमा हो जाएगा। तो एक तरीका है कि आप लॉन्ग कट से चलो, दूसरा है कि आप फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए। बहुत सारे तरीके हैं, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तरीका ये हुआ कि मैं ऐसे कर दूं, एक हज़ार वन पॉइंट वन जीरो, इस पे कितने साल का, तीन साल, ठीक है सर। और एक हज़ार वन पॉइंट वन जीरो यहाँ कितने साल का, दो साल का, यहाँ कितने साल का, एक साल का, और ये एक हज़ार तो है, तो हम इसका वैल्यू निकाल लेते हैं सर, तो हमको दिक्कत नहीं होगी। यस, एक तो सर हम इसका वैल्यू निकाल लेते हैं, एक तो हम इसका वैल्यू निकाल लेते हैं, एक इसका भी वैल्यू निकाल लेते हैं और इसका भी वैल्यू निकाल लेते हैं, और एक हज़ार तो है, और लिख लेते हैं। हाँ ऐसा करके देखते हैं, हालांकि हमारे पास शॉर्टकट है, चलो निकालते एक हज़ार। तो कैसे करेंगे, one point one zero into equal to equal to into one thousand, तो ये तो हो जाएगा rupees one three three one plus one point one zero into equal to into एक हज़ार rupees one two one zero plus यहाँ कितना जाएगा रुपीस इलेवन हंड्रेड प्लस ये तो एक हज़ार रुपये हमारा जमा हुआ, इस पर तो कोई ब्याज नहीं मिलेगा। तो बताओ टोटल कितना होगा, one three three one plus बारह सौ, one three three one plus one two one zero plus ग्यारह सौ प्लस एक हज़ार, तो ये जमा हो गया हमारा रुपीस फोर सिक्स फोर वन। तो बताइए साहब कि चार साल में हमें टोटल कितना मिलेगा, रुपीस फोर सिक्स फोर वन। शर्त मैं बता रहा हूं, आज से जमा नहीं कर रहे हम लोग, हम कब से कर रहे हैं, एक साल बाद से। सर अगर आज से जमा करते तो वो बाद में समझ लेंगे, पर अब ये समझ लो एक साल बाद से जमा कर रहे हैं, कब तक, चार साल तक, तो हमें कितना मिलेगा। सर अगर ऐसे दस साल तक जमा करेंगे तो फिर कैसे करेंगे, यही तो दिक्कत है ना यार। ये तो मुझे समझाना है कि अगर वो क्वेश्चन ऐसा आ गया कि बीस साल तक एक एक हजार रुपए जमा कर रहा है, बीस साल तक करो, क्या तीन घंटे में बस वही काम कर पाएंगे क्या हम? नहीं। हाँ लेकिन ना एक होता है, it means एक तरीका और होता है, वो तरीका भी समझा दूं मैं आपको। तरीका ये है कि मैं क्या करूं, मैं जो एक हजार, मुझे क्या निकालना, मुझे तो सर निकालना, आपको निकालना फ्यूचर वैल्यू। और फ्यूचर वैल्यू कैसे निकालोगे, अगर आप प्रेजेंट वैल्यू रुपीस वन थाउजेंड में आप फ्यूचर वैल्यू फैक्टर नहीं, फ्यूचर वैल्यू एन्युटी फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आंसर आ जाएगा। फ्यूचर वैल्यू एन्युटी फैक्टर, ये सिंगल कैश फ्लो नहीं है, ये एन्युटी है एक्चुअली। अच्छा सर, ये एन्युटी फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आंसर आ जाएगा। और सर इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको हमको ढूंढना पड़ेगा क्या एन्युटी फैक्टर दिया हुआ है, क्या टेबल है, तो टेबल में मिल जाएगा। चेक करते future value is equal to rupees one thousand into, check करो फ्यूचर वैल्यू एन्युटी टेबल।
कौन सी ईयर में देखना पड़ेगा? Fourth year, rate of interest ten percent. आ जाते हैं सर ये वाला बेटे ये वाला नहीं चलेगा क्योंकि यहाँ क्या single cash flow, single cash flow का मतलब जो एग्जांपल नंबर वन में किया था, एक ही बार जमा करोगे इंटरेस्ट मिलते जाएगा, लास्ट में बताओ कितना मिलेगा। सिंगल एन्युटी का मतलब है हर साल जमा हो रहा है, तो इसके लिए टेबल नंबर कौन सा चेक करना पड़ेगा? टू, ये वाला, यहां सब मिलेगा। कितने परसेंट के हिसाब से जमा कर रहा है? टेन परसेंट सर, टेन परसेंट के हिसाब से पैसा जमा हो रहा है, टेन परसेंट। कितने साल तक? चार साल तक। चार साल का फैक्टर कितना है? दस परसेंट। ये मिल गया four point six four one zero. और मैं क्या करूंगा, मुझे करना क्या है? मुझे कुछ भी नहीं करना, मुझे जो आया था, कितना आया था याद है कि यार मैं तो भूल गया, बताओ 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 जल्दी से, मल्टीप्लाई कर दूं four point six four one zero, check करो आंसर कितना आ रहा है, एक हज़ार into four point six four one zero, answer four six four one. वाह, लॉटरी लग गई सर, अब तो हो गया फिर तो। सर अगर कोई मुझसे पूछेगा कि एक एक हजार रुपए जमा कर रहे हैं, एक एक हजार रुपए सर कितने परसेंट? दस परसेंट के हिसाब से हर साल के एंड में एक एक हजार रुपए जमा कर रहे हैं, कितने साल तक? मान लो ये पूछ लिया कि बताओ दस साल तक कितना, या दस साल तक कितना ये पूछा, तो बस एक हजार इंटू इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो पंद्रह हजार कुछ कुछ आ जाएगा। ठीक सर, एक लास्ट क्वेश्चन, टेबल तो दिया ही नहीं रहता, जैसे कैलकुलेटर में आपने हमको ये फैक्टर निकालना सिखाया है टेबल नंबर वन का, क्या टेबल नंबर टू का भी निकाला जा सकता है? यस, निकाला जा सकता है, वही तो मुझे समझाना। It means मैं अभी क्या सिखाऊंगा आपको कि ये फ्यूचर वैल्यू एन्युटी फैक्टर कैसे निकाला जाता है, फ्यूचर वैल्यू एन्युटी फैक्टर। अब एक जबरदस्त फॉर्मूला यूज हुआ और फॉर्मूला ऐसे हुआ, फ्यूचर वैल्यू ये किसके लिए? Annuity, annuity factor is equal to one plus R to the power N minus one divided by R. अच्छा सर, हाँ बेटे, वन पॉइंट वन जीरो कितने साल? चार साल, minus one divided by rate कितना? Point one zero. Sir ये तो बचपन में पढ़ा था, अभी समझाऊंगा इसका लॉजिक। दो तीन चार minus one divided by point one, तो ये आ गया फैक्टर फोर पॉइंट सिक्स फोर वन।
तो अब क्या फ्यूचर वैल्यू निकाल सकते हैं? Yes, one thousand to four point six four one, तो आंसर आ जाएगा one thousand into four point six four one, तो आ जाएगा रुपीस फोर सिक्स फोर वन। क्या यही आंसर आ रहा है? यस, फोर सिक्स फोर वन। तो ये फॉर्मूला है फ्यूचर वैल्यू एनुइटी फैक्टर। सब फॉर्मूले का लॉजिक बता रहा हूं ना भाई, क्यों टेंशन ले रहे हो, जल्दबाजी नहीं, धीरे धीरे काम करेंगे। ठीक ठीक है सर। अब सर लॉजिक समझाओ हमको, हम सुनना चाहते हैं क्या लॉजिक। अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ रहा हूं। पहला, पहली बात मेरे मन में क्या आई, पहली बात मेरे मन में ये आई और डाउट क्यों पैदा हुआ कि साहब एक हज़ार यहाँ जमा कर रहे तो मैक्सिमम सबसे ज़्यादा ब्याज इसी पे मिल लेगा। कितने साल का? तीन साल का। तीसरे पावर थ्री किया, उससे कम इस पे, उससे कम, यहाँ चार साल का कैसे जोड़ रहा है भाई? यहाँ फोर क्यों किया? फोर सबसे पहला क्वेश्चन है, फोर क्यों आया? सबसे बड़ी बात तो सोचने वाली ये है ना यार, फोर क्यों आया? अब सुनो बेटे मेरी बात, अब ध्यान सुनोगे दिमाग चल जाएगा। अगर मैं आपसे बोलूं ये है मेरा फर्स्ट ईयर, ये मेरा सेकंड ईयर, ये है मेरा थर्ड ईयर और ये मेरा फोर्थ ईयर, और मैं आपसे कुछ बात बोल रहा हूं और मैं आपसे बोल रहा हूं, अब भूल जाना कि मुझे पांचवें साल इंटरेस्ट मिलेगा, पांचवें साल फिफ्थ ईयर में। फिर से ध्यान सुनना सर, इस क्वेश्चन से रिलेटेड है कि इस क्वेश्चन से रिलेटेड नहीं, ऐसे कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन। पांचवें साल इंटरेस्ट मिलेगा दो सौ रुपए, मन से बोला दो सौ रुपए, मन से पांचवें साल इंटरेस्ट मिलेगा दो सौ रुपए, जो कि इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट का अमाउंट है जो कि है दस परसेंट। किसका? ये पांचवें साल का इंटरेस्ट है। यहां जो प्रिंसिपल है ना फोर्थ ईयर, इसका है दस परसेंट। कितना रुपए इंटरेस्ट? दो सौ। तो बताओ यहां कितना प्रिंसिपल रहा होगा कि दस परसेंट इंटरेस्ट दो सौ रुपए मिल रहा है। सिंपल है, दो सौ डिवाइडेड बाय दस परसेंट कर लेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा? दो हजार। दो सौ डिवाइडेड बाय दस परसेंट को पॉइंट वन जीरो लिख सकता हूं। फिर से मैं बोल रहा हूं, मैं कौन से ईयर का इंटरेस्ट देख रहा हूं, मुझे कौन से ईयर का वैल्यू चाहिए? फोर्थ ईयर का। तो इंटरेस्ट कौन से ईयर का देखना पड़ेगा? फिफ्थ ईयर का, टोटल मिलाकर। ओके सर, अब मैं एक बात आपसे बोल रहा हूं, अब ध्यान से समझना, इस फॉर्मूले का लॉजिक समझाने की कोशिश कर रहा हूं। कुछ बच्चों के दिमाग में आ गई होगी अभी तक बात, और जिनके दिमाग में नहीं आई अब सुनोगे ध्यान से।
चार, और ये कौन सा fifth year, first year, second year, third year, fourth year. मैं कहता हूं मैंने यहां कुछ पैसा जमा किया एक रुपए, यहां एक रुपया जमा किया, यहां भी एक रुपये जमा किया और यहां भी एक रुपये जमा किया। ठीक है सर, करते जाओ, कोई दिक्कत नहीं। और जब ये पैसा जमा हुआ एक रुपए, एक रुपए, एक रुपए, एक रुपए, तो मैं आपसे बोल रहा हूं कि यहां जो है 1.4641 विथ इंटरेस्ट है 1.4641। मैंने कहा इसमें से प्रिंसिपल माइनस कर दो तो बोलो कितना, 0.4641। ये क्या चीज है? ये इंटरेस्ट का अमाउंट कौन सी ईयर में, यहां 10% इंटरेस्ट का अमाउंट है। तो क्या आप यहां कितना प्रिंसिपल निकाल सकते हैं? हाँ सर, 0.10 कर देते तो प्रिंसिपल अमाउंट आ जाएगा। बस मैं कह रहा हूं कि यहां जितना है, यहां जितना भी प्रिंसिपल रहा होगा उसमें अगर हम इंटरेस्ट जोड़ दे तो ये आ रहा 1, उसमें मैंने कहा प्रिंसिपल हटाओ तो ये बचा क्या, इंटरेस्ट, जो कि कितना परसेंट है, 10%, तो डिवाइडेड बाय क्या करोगे, 0.1, तो क्या यहां का प्रिंसिपल आ जाएगा? हाँ, वही मैं यहां काम कर रहा हूं। मैं यहां क्या कर रहा हूं, 1.10, कितने साल तक हो, 3 साल तक, मैं चौथे साल में जा रहा हूं, चला गया, यस सर, ये आ गया प्रिंसिपल विथ इंटरेस्ट, इसमें से माइनस कर दिया 1, तो सिर्फ क्या बचा, इंटरेस्ट यहां का। और मुझे यहां का प्रिंसिपल चाहिए तो यह है इंटरेस्ट का अमाउंट, तो डिवाइडेड बाय 10% करूंगा तो ये आ जाएगा फैक्टर, और फिर इसको मैं यहां मल्टीप्लाई कर दूंगा, that's it. It means फॉर्मूले का लॉजिक ये है, ये लॉजिक मुझे यहां नहीं समझाना चाहिए। पूछो क्यों, क्योंकि ये आपने डिटेल में पढ़ के आए हो आप, ठीक है, ओके सर। सर अगर ये, अगर ये जो पैसा जमा हो रहा है ये हर साल के एंड में जमा ना होकर बिगिनिंग में होता तो क्या होता? तो बेटे तो भी हमारे पास ऑप्शन है, तो भी हम कर लेते। अगर एग्जाम में आपके ऐसा क्वेश्चंस आएगा भी तो मैं उस समय का उस समय डिस्कस करूंगा। अभी मुझे सिर्फ, सिर्फ क्या समझाना है, सिर्फ ये समझाना है कि आपने क्या पढ़ा हुआ है, क्या पढ़ा था आपने, प्रेजेंट वैल्यू और फ्यूचर वैल्यू। पहले मैंने बात क्या किसकी किया, फ्यूचर वैल्यू। फ्यूचर वैल्यू दो कंडीशन है, एक साथ लमसम में पैसा जमा कर रहे हैं और लास्ट में कितने साल तक जमा करोगे, बीच में कुछ जमा नहीं होगा, और फिर लास्ट में विथ इंटरेस्ट कैसे मिलेगा, ये बात किया फ्यूचर वैल्यू। दूसरा एन्युटी की बात किया, सिंगल कैश फ्लो हुआ, दूसरा एन्युटी हुआ। एन्युटी में क्या होता था, हर साल उतना उतना पैसा जमा कर रहा है और फिर हमें लास्ट में कितना मिलेगा, तो उसके लिए हमको क्या निकालना पड़ेगा, फ्यूचर वैल्यू फैक्टर, या तो टेबल, ये टेबल नहीं तो फॉर्मूला, और फॉर्मूला सिंपल है, अगर 3 साल का इंटरेस्ट लगना, यहां तो बस ईयर 10 साल के लिए जमा करना तो पावर 10 हो जाएगा।
माइनस वन कर देंगे, मतलब क्या मैं हटा रहा है, प्रिंसिपल हटा दोगे तो बचेगा क्या, इंटरेस्ट, और इंटरेस्ट में इंटरेस्ट का अमाउंट बचेगा, अमाउंट, और फिर क्या कर दोगे, इंटरेस्ट के रेट से डिवाइड कर दोगे तो प्रिंसिपल अमाउंट आ जाएगा जस्ट पहले का। ठीक है, ठीक है सर, इस पे मैं और एग्जांपल नहीं करवा रहा हूं। अब बात किसकी करते, अब बात करेंगे हम प्रेजेंट वैल्यू की। ठीक है, ओके सर, प्रेजेंट वैल्यू की बात करते हैं दो मिनट में। चलो जी, अब जो बात किया जाए वो बात किसकी किया जाए, अब बात करेंगे हम प्रेजेंट वैल्यू की। सर उसमें तो हम एक्सपर्ट है और पूरा फाइनेंशियल मैनेज, फ्यूचर वैल्यू में भी आप एक्सपर्ट ही हो, तो कोई नई बात नहीं है। तो लिखते हैं प्रेजेंट वैल्यू। प्रेजेंट वैल्यू सीधे फॉर्मूले पे आता हूँ और सबसे पहले बात करता हूँ सिंगल कैश फ्लोस। बस एक बात बताओ बेटे, जब आपने फ्यूचर वैल्यू पढ़ा अभी, तो फ्यूचर वैल्यू निकालने का फॉर्मूला लिखा था present value one plus R to the power N. तो ये वाला पार्ट क्या ये डिवाइड हो जाएगा और किसका फॉर्मूला बन जाएगा, प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला बनेगा। तो बस सर सिंपल है, तो कुछ नहीं है। Yes, it means present value का जो फॉर्मूला है वो बना present value is equal to future value divided by 1 plus R to the power n. This is the formula. ठीक, एक एग्जाम्पल से बात को समझते हैं। लिखो, suppose future value after 5 years रुपीज फोर्टी थाउजेंड। इसका मतलब है कि यार हमको चार साल बाद कितना मिलेगा, चालीस हजार रुपए चाहिए या मिलेगा, जो भी बोल दो। रेट ऑफ इंटरेस्ट लेते हैं ten percent per annum, present value question mark. आखिर इसके इंटरप्रिटेशन कितने हो सकते हैं? इसके इंटरप्रिटेशन बहुत सारे हो सकते हैं। पहला नॉर्मल ये बोलूं, अगर मैं बचपन में पढ़ा रहा हूं आप लोगों का, मान लो सीए फाउंडेशन है, तो मैं ऐसा बोलूं कि आज बैंक में कितना पैसा जमा करे दस प्रतिशत के हिसाब से, ताकि विथ इंटरेस्ट पांच साल में मुझे चालीस हजार रुपए मिल जाए, प्रेजेंट वैल्यू निकालना। तो क्या फॉर्मूला लगा सकता हूं सीधा? यस, और फॉर्मूला लगेगा present value is equal to future value कितना है रुपीज फोर्टी थाउजेंड इंटू नहीं होगा, ये क्या होगा डिवाइड किससे one point one zero power five. ठीक, चलो जी आंसर चाहिए मुझको। अब इसको सॉल्व करें तो कैसे करें? तो कुछ लोगों के पास एक्स्ट्रा दिमाग है, वो लोग क्या करते हैं मालूम, वो पहले लिखते हैं चालीस हजार डिवाइडेड बाय सर 1.10 को पांच बार हम करेंगे, 1.10 इंटू इक्वल टू दो तीन चार पाँच, तो सर लिखेंगे 1.61051, फिर आंसर आ जाएगा सर। अच्छा अब सुनो मेरी बात समझो, अगर मुझे सीधा कैलकुलेटर में करना है, इसको सीधा कैलकुलेटर में करना है, एम प्लस का यूज करना आता है ना आप लोगों को? बोलो हाँ हाँ करना आना चाहिए बेटे। बोलो मैं कैसे करता, अगर मैं, मैं एक्स्ट्रा टेक्निक नहीं लगाता तो मैं कैसे करता? मैं पहले नीचे वाला सॉल्व करके एम प्लस में डाल देता। मैं क्या करता, 1.10 इंटू इक्वल टू दो बार, इक्वल टू तीन बार, इक्वल टू चार बार, इक्वल टू पांच बार कर लिया, उसको एम प्लस में डाल दिया, मतलब वो मेमोरी में सेव हो गया। फिर ऊपर वाला लिखूंगा चालीस हजार डिवाइडेड बाय एम आर सी, क्योंकि मेमोरी है, इक्वल टू, तो आंसर आ जाएगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ मैंने कैसे किया, हालांकि मेरे पास और एक टेक्निक है, पर ये भी सीखोगे तो कहीं ना कहीं काम आएगा। It means बिना नीचे वाला लिखे, बिना पेन चलाए मुझे सीधा आंसर चाहिए। मैं नीचे वाला भी नहीं लिखना चाहता, सॉल्व नहीं करना चाहता, जो भी होगा वो कैलकुलेटर में होगा। तो मैं कैलकुलेटर में कैसे कर सकता था, मैं कैलकुलेटर में ऐसे करता। ये है मेथड नंबर वन कैलकुलेटर के, 1.10 इंटू इक्वल टू दो तीन चार पाँच, और इसको कहाँ डाल देता मैं, एम प्लस में, चला गया एम प्लस में, ठीक। फिर चालीस हजार डिवाइडेड बाय M R C, answer आ जाता। और आंसर कितना आता, one point one zero into equal to कितने बार, दो तीन चार पाँच, एम प्लस चालीस हज़ार divided by M R C equal to, तो ये आ गया मेरा rupees two four eight three seven ले लूँ, राउंड फिगर थ्री सेवन। तो एक ये टेक्निक पर ज़्यादा अच्छी ये टेक्निक हुई। दूसरे तरीके से भी कर सकता था। कैसे, सबसे पहले कैलकुलेटर में लिखता चालीस हज़ार divided by one point one zero, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, चालीस हज़ार divided by one point one zero, एक दो तीन चार पाँच, आंसर कितना आता, इतना ही आता। It means आप दोनों में से किसी एक टेक्निक्स को यूज कर सकते हो। ये कहाँ यूज करना है, ये यूज किया जाता है कैलकुलेटर में। ज़्यादा अच्छा कौन सा सर, ज़्यादा अच्छा तो नीचे वाला डायरेक्ट हो जाएगा। ये सब प्रैक्टिस से आएगा साहब। आपको ऐसा लगता है कि आपको कैलकुलेटर चलाना आ जाता है, आ, आता है सर, आता है बेटे, यहाँ तक आता भी एक बहुत सारी चीज़ें हमको समझनी, लेकिन एक बात और है, इसके अलावा भी एक बात है। अब सुनना, ये आपको दिख रहा है, अगले पेज में जा रहा हूं मैं, मैं आपसे बोल रहा हूं प्रेजेंट वैल्यू आपने निकाला चालीस हज़ार divided by one point one zero power five, ठीक है जी, ठीक। क्या आप इसको ऐसे भी लिख सकते थे, चालीस हज़ार into one divided by one point one zero power five, कोई दिक्कत की बात है क्या? नहीं। It means into one इसके सामने भी लिखूं तो एक ही बात है, चाहे आप ऐसे करो चाहे ऐसे करो। यस, चालीस हज़ार इंटू, क्या इसको सॉल्व किया जा सकता है? हाँ sir, one divided by one point one zero कितने बार इक्वल टू पाँच बार, एक दो तीन चार पाँच, तो ये आ गया zero point six two zero nine. बोल के बताओ ये point six two zero nine का मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग चाहिए मुझे, इसका मीनिंग, इसका मीनिंग ये हुआ, हिंदी में लिख लो, जो एक रुपए पाँच साल बाद मिलेगा उसकी प्रेजेंट वैल्यू, या इसको बोला जाता है प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर। इसको ऐसे लिखा जाता है, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, रेट कितना टेन परसेंट, कितना साल पाँच साल। अच्छा सर यही होता है प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, हाँ, और फिर आंसर आ जाएगा चालीस हज़ार into point six two zero nine, तो ये आ गया rupees two four eight three six. और जबकि सर यहाँ आंसर कितना आया टू फोर एट थ्री सेवन और यहाँ आया थ्री सिक्स। सर एक रुपए का अंतर बेटे आएगा ना, क्योंकि यहाँ आपने राउंड ऑफ कर रखा है। ठीक है sir, this is present value factor. और प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर क्या नई बात है आपके लिए? नहीं, एक जमाने से जानते हैं। और याद है इसके लिए टेबल? हाँ सर, इसके लिए ये वाली टेबल यूज होती थी, ये वाली टेबल। कितने परसेंट का देखना है सर? हमको देखना दस परसेंट का देखा हमने। कौन से ईयर का देखना था सर? हमें फिफ्थ ईयर का देखा। फिफ्थ ईयर के सामने देखो तो क्या लिख रहा है पॉइंट सिक्स टू जीरो नाइन। पर क्या इस टेबल की हमें जरूरत पड़ेगी? नहीं, टेबल की जरूरत ही नहीं, और ना तो टेबल मिलेगी आपको। आपको सर जी टेबल नहीं मिलना, आपको कैलकुलेटर ही चलाना पड़ेगा। अच्छा सर, और ना तो ये फ्यूचर वैल्यू टेबल मिलना है आपको, टेबल ना तो ये वाले टेबल मिलना है। अच्छा, पर फिर भी मैं आपको टेबल दिखा दे रहा हूं, कभी जरूरत पड़ गई, भगवान ना करे आपके अटेम्प्ट में टेबल दे दिया तो कम से कम आइडिया तो हो टेबल का। ठीक है, तो मैंने आपको बताया कौन कौन सा तरीका है। दो तरीके हैं, या तो डिवाइड करो सीधा दिख रहा है, या तो फैक्टर से मल्टीप्लाई करो, दोनों में से कोई भी एक। It means अगर मैं कहूं कि दो मेथड्स हो गए प्रेजेंट वैल्यू निकालने के, एक तो ये हुआ, इसको क्या बोल सकता हूं मैं, इसको बोलता हूं मेथड नंबर वन, आप ऐसे भी कर सकते हो, और एक ये भी है। और सर इसको क्या बोलोगे, इसको बोलूँगा मैं मेथड नंबर टू, जो चाहे वो मेथड से आप कर सकते हो। ठीक, ठीक है सर, बात समझ में आ गई। अब आपका नंबर है, जवाब चाहिए, जल्दी से प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे। इसमें तो एग्जाम्पल और करवाना पड़ेगा, तो लिखोगे example number two, future value after seven years. Sir future value after seven year अजीब सा लगता है, मिलेगा ना फ्यूचर में, आज पैसा जमा किया तो उसको कैश इनफ्लो बोल सकते हैं कि बोल सकते हो, तो सर फ्यूचर वैल्यू मत लिखो सर, अच्छा नहीं लगता बिल्कुल भी। ठीक है जी, After seven year rupees 45,000, rate of interest 15% per annum, present value question mark. अब दोनों ही मेथड से निकाल देता हूं, कम से कम पता तो रहे। Method number 1, present value is equal to 45,000 divided by 1.15 power 7, answer हो जाएगा 45,000 डिवाइड 1.15, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो ये आ गया रुपीस 16917। और क्या हो सकता, और हो सकता मेथड नंबर 2, और ये कैसे निकलेगा, present value is equal to 45,000 into present value factor, कितना परसेंट भाई, 15%, और कौन से साल का, सेवन्थ ईयर का, इस तरह से लिखा जाता है। तो 45,000, ये कैसे निकालोगे फैक्टर, 1 डिवाइड 1.15, एक दो तीन चार पाँच छः सात, 0.3759, चार डिजिट तक फैक्टर लूंगा मैं। तो 45,000 इंटू 0.3759, आंसर आ गया रुपीस 16915। अंतर आएगा थोड़ा सा। सर एग्जाम में कैसे करना, फैक्टर के साथ करना कि ऐसे करना, दोनों से ही कर सकते हो, दोनों से सॉल्व आंसर में थोड़ा सा वेरिएशन आएगा पर चल जाता है इतना। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं, बात समझ में आ गई है। अभी समझ में नहीं, अभी आएगी थोड़ी देर में। अब एक इंपॉर्टेंट काम करने वाले, अगला एग्जाम्पल जो मैं देने जा रहा हूं, this is most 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 important. ठीक, ओके सर, लिखोगे एग्जाम्पल नंबर 3।
अभी ना मुझे कैश इनफ्लो जो मिल रहा है, मैं ये कह रहा हूँ कि हम बिजनेस करते तो कैश इनफ्लो जो पैसा आता वो ईयर एंड में, सीधे पाँच साल बाद नहीं आता, ये सीधा चार हर साल आता ना यार, तो ऐसा करके देता हूँ। ठीक है sir, cash inflows year one rupees forty five thousand, year two rupees forty two thousand, अलग अलग है याद रखना, year three rupees thirty one thousand, year four rupees fifteen thousand and last year five rupees ten thousand and rate of interest ten percent per annum. और मुझे चाहिए present value of cash inflow question mark. ओहो, तो अब क्या करें, दो तरीके, या तो फैक्टर लिख के सर डायरेक्ट वाला, मतलब दो तरीके हैं, दोनों तरीके में से जो भी आपको पसंद आ जाए। सबसे पहले मैं बात करूं मेथड नंबर वन, और मेथड नंबर वन में कैसे निकालोगे present value is equal to forty five thousand divided by one point one zero, power क्या हो जाएगा वन, क्योंकि ये पहले साल का है। ठीक है sir, plus forty two thousand divided by one point one zero power two plus thirty one thousand divided by one point one zero power three plus fifteen thousand divided by one point one zero power four plus last में सिर्फ वन थाउजेंड है, मैं टेन थाउजेंड बोल दिया था, one point one zero power five.
अब इसको सर सॉल्व कैसे किया जाए? सॉल्यूशन का मेथड एक शॉर्टकट है, कैलकुलेटर में शॉर्टकट। सर हमको पता है बेटे, वो वाला नहीं जो आपको पता है, यहाँ तो कुछ और ही है। और ये जो शॉर्टकट है ना, ये बहुत कम लोगों को आता है, प्लीज़ प्लीज़ ध्यान दो के इसलिए ध्यान दीजिए क्योंकि इसकी ज़रूरत पड़ने वाली है आने वाले कॉन्सेप्ट में। देखो मैं कैलकुलेटर किस तरह से यूज करूंगा, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दोगे प्लीज, एक बार सुन लीजिए फिर अपने हिसाब से कीजिए। कुछ बच्चे अभी कैलकुलेटर चलाना स्टार्ट कर दिए, चलाओ, पर एक बार सुन तो लो, कर तो लोगे आप, पर इसका यूज है भाई, इसका यूज है, कैलकुलेटर का यूज है, इसलिए एक बार मेरी सुन लो फिर आप अपना कर लीजिएगा। ठीक है सर, बताइए क्या करना, सुनोगे ध्यान से, कैलकुलेटर का कैसे यूज करोगे। कैलकुलेटर करना क्या, सबसे पहले लिखना 45,000, ठीक है, ठीक है सर, वो लिखेंगे डिवाइडेड बाय 1.10, ठीक है सर, इक्वल टू और फिर एम प्लस, ठीक है सर, ये तो हमको आता है, अभी नहीं आता, अभी सुनो 42,000। अब मैं डिवाइडेड बाय 1.10 नहीं करने वाला हूं क्योंकि वो ऑलरेडी सेव हो चुका है। फिर मैं क्या करूंगा, दो बार इक्वल टू और एम प्लस। फिर से ध्यान देना आप क्या कर रहे हो, आप डिवाइडेड, आपको एम प्लस आता है सर जी वो मैं जानता हूं, पर प्लीज आप डिवाइड वापस नहीं करोगे, बस दो बार equal to M plus. 31,000, तीन बार equal to M plus, 15,000, चार बार इक्वल टू एम प्लस और 1,000, एक दो तीन चार पांच बार इक्वल टू एम प्लस, और फिर क्या कर दोगे एम आर सी। बस सर हमारे कैलकुलेटर में तो एम प्लस नहीं है, कोई बात नहीं, कैलकुलेटर चेंज कर दीजिए, दूसरा कैलकुलेटर खरीद लीजिए अगर एम प्लस नहीं है तो। सर हमारे कैलकुलेटर में जी टी भी नहीं है तो दूसरा कैलकुलेटर खरीदो। This calculator use sir करके देखिए कि एक बार कितना आ रहा है, कर ही लिया होगा, आंसर भी आ गया होगा आपका। 45,000 divided by 1.10 equal to M plus 42,000, Forty five thousand divide one point one zero equal to M plus forty two thousand एक दो एम प्लस थर्टी वन थाउजेंड एक दो तीन एम प्लस पंद्रह हज़ार एक दो तीन चार एम प्लस और एक हज़ार एक दो तीन चार पाँच M plus M R C. तो ये आ गया rupees one zero nine seven seven seven. Sir ठीक है ये, और कुछ और वही आपकी पुरानी वाली मेथड, चाहो तो आप ऐसे भी कर सकते हो, टेबल बना के करना अलग मेथड है, पर हम टेबल बना के करेंगे ही क्यों। Method number two, present value is equal to forty five thousand to पहले साल का फैक्टर, फोर्टी टू थाउजेंड इंटू दूसरे साल का फैक्टर, थर्टी वन थाउजेंड इंटू तीसरे साल का फैक्टर, फिफ्टीन थाउजेंड इंटू चौथे साल का factor plus one thousand into fifth year का फैक्टर इज इक्वल टू दस परसेंट है तो यहाँ क्या जाएगा nine zero nine one, zero point eight two six four, zero point seven five one three, zero point six eight, भूल गया मैं, one divided one point one zero equal to nine zero nine one, फिर equal to eight two six four equal to seven five one three equal to six eight three zero और फिर equal to zero point six two zero nine. ये तो आता होगा, पता लगा ये भी सिखाना पड़ रहा। One divided by one point one zero करो, इक्वल टू किया तो नाइन जीरो नाइन वन, फिर इक्वल टू किया तो एट टू सिक्स फोर, फिर इक्वल टू किया, इस तरह से होता है। Forty five thousand into point nine zero nine one M plus forty two thousand into point eight two six four M plus thirty one thousand into point seven five one three M plus पंद्रह हज़ार into point six eight three zero M plus और one thousand into point six two zero nine M plus M R C. तो ये आ गया rupees one zero nine seven seven four. थोड़ा सा वेरिएशन आएगा है, ठीक है जी, ठीक है। तो मेरे ख्याल से समझने वाली बात क्या थी इसमें सर, समझने वाली बात कुछ थी नहीं, लेकिन ये, ये वाला इम्पोर्टेंट है, कैलकुलेटर का यूज।
ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आ गई। आगे से हम ऐसे करेंगे या ऐसे करेंगे, आगे से हम ऐसे ही करेंगे, लेकिन अगर फैक्टर दिया होगा बुक में, क्वेश्चंस में, तो फैक्टर दिया तो सर ऐसे ही करना पड़ेगा। चलो जी क्लास खत्म करना है, एक दो एग्जाम्पल और लेते, एक एग्जाम्पल और। सब ये मैं याद दिला रहा हूँ, ये मुझे पढ़ाना ही नहीं चाहिए था, ये ज़रूरत ही नहीं है पढ़ाने की, पर वो क्या है थोड़ा वार्म अप हो जाए, थोड़ा याद आ जाए, फिर काम करें। और एक एग्जाम्पल, अब आपका नंबर है cash inflows year one two three four, ठीक है सर, ओके। पहले साल आ रहा है थर्टी फाइव थाउजेंड, दूसरे साल आ रहा है थर्टी फाइव थाउजेंड, तीसरे साल आ रहा है थर्टी फाइव थाउजेंड, चौथे साल आ रहा है थर्टी फाइव थाउजेंड। सर इसको एन्युटी बोलेंगे कि हाँ, इसको बोला जाता है एन्युटी। ओके सर, और sir rate of interest, rate of बोलो कितना परसेंट लेना चाहेंगे सर? एक काम करते हैं, इस बार हम पंद्रह परसेंट लेते हैं, यस। और आपको निकालना present value of cash inflow question mark. क्या आप काम कर रहे हो? यस। तो सबसे पहले method number one, present value is equal to thirty five thousand divided by one point one zero, one zero नहीं वन फाइव। आप कर रहे हो, अब आप करोगे one point one five power one, फिर वन पॉइंट वन फाइव, बेकार कीमत। जबकि हर साल कैश इनफ्लो एक जैसा है, तो क्या कुछ शॉर्टकट हो सकता है? यस, शॉर्टकट ऐसे हो सकता है। इसको क्या कर दे, समेशन, सम, समेशन समझते हो, सबको जोड़ देंगे, आंसर आ जाएगा। पर फिर भी सर कैलकुलेटर में बताओ कैसे होगा? कैलकुलेटर में ऐसे होगा, calculator thirty five thousand divided by one point one five equal to एक बार, इक्वल टू दो बार, इक्वल टू तीन बार, इक्वल टू, और आपके कैलकुलेटर में जीटी वाला बटन होगा, है मिला जीटी? सर नहीं है, नहीं है अगर आपके कैलकुलेटर में जीटी वाला बटन, तो सर करना क्या है बोलो, कैलकुलेटर खरीदना है नया वाला, और कुछ नहीं करना।
हो सर अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव है भैया, लेकिन फाइनल का एग्जाम दे रहे हो आप, एक कैलकुलेटर में कंजूसी मत दिखाना, कैलकुलेटर चेंज करो, टाइम है अभी, पूरा SFM करना हम लोगों को। तो 35,000 डिवाइडेड बाय 1.15, 1 2 3 4, जी ठीक आ गया भाई, आ गया वाह सर। और आंसर कितना आ गया, रुपीस 99924। सर दूसरा मेथड क्या है? दूसरा मेथड तो आपको पता है, दूसरा मेथड ये हुआ, present value is equal to 35,000 into पहले साल का फैक्टर प्लस 35,000 इंटू दूसरे साल का फैक्टर प्लस 35,000 इंटू और 35,000 into 1 divided by 1.15, तो यहाँ के 0.8696, 0.7561, 0.6575 और 0.5717। सर एक बात बोले, हाँ बेटे बोलो। सर ये देखो यहाँ भी 35,000 है, यहाँ भी 35, यहाँ भी 35, यहाँ भी 35, तो सर क्या कॉमन नहीं निकल सकता 35,000? यस बिल्कुल सही। और सर ये 0.8696 plus 0.7561 plus 0.6575 plus 0.5717, इन सबको आप जोड़ लीजिए ना, दिक्कत क्या है? हाँ बेटे इन सबको जोड़ने से जो आएगा उसका नाम रहता है, उसको बोलते हैं प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर नहीं, प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर। फिर से प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर नहीं, ऐसा कब हो सकता है जब हर साल का कैश इनफ्लो एक जैसा, एन्युटी बोल सकते हैं, एन्युटी। तो आप प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर अलग-अलग की जगह प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर लगा सकते हो। और प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर कौन सा देखना है आपको, कौन कितने परसेंट का? सर हमको देखना 15%। और कितना साल? सर हमको देखना 15% के अलावा 4 साल। अब दो तरीके, या तो सबको ऐड करो, ऐड करने का तरीका ये नहीं है कि आपको लिखना ही पड़ेगा, ऐड कैसे कर सकते हैं, 1 डिवाइडेड बाय 1.15 इक्वल टू एक बार, इक्वल टू दो बार, इक्वल टू तीन बार, इक्वल टू चार बार और जीटी। तो ये आ गया 35,000 इंटू two point eight five five zero, तो thirty five thousand into two point eight five five zero, answer आ गया नाइन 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 टू फाइव, वही है लगभग यहाँ टू। बात समझ में आ रही है? इसको क्या बोला जाता है? प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर। कैसे निकाला मैंने? पंद्रह परसेंट का one divided one point one five, एक दो तीन चार, और फिर जी टी प्रेस कर दिया तो आ गया। जिनके पास जी टी नहीं है वो कैसे निकाल सकते हैं? One divided by one point one five equal to M plus equal to M plus equal to M plus equal to M plus, M R C कर देना आंसर। पर मेरे ख्याल से जीटी होना ज़रूरी है कैलकुलेटर में, क्योंकि ज़रूरत पड़ेगी। जिनको एम प्लस में मज़ा आ रहा है वो एम प्लस में करो, फिर कब तक एम प्लस में करोगे? ठीक है सर, बात समझ में आती है, ये भी हो गया। हालांकि टेबल भी है, मालूम है इसको दूसरे टेबल नंबर आपके पास ना, टेबल नंबर वन हो गई ये, table number two, table number three और ये है टेबल नंबर फोर। यहाँ एनुइटी लिखा हुआ है, ठीक है। It means अगर मुझे देखना है तो अभी मैंने कितने परसेंट की बात कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा था पंद्रह परसेंट, और कौन से साल की बात कर रहा था, मैं बात कर रहा था फोर्थ ईयर, तो ये दिख रहा है two point eight five five zero. पर टेबल तो हमें सीए फाइनल में दिया नहीं होता है, दिया नहीं होता तो इनको देखने का मतलब बनेगा नहीं। अब सीधा सीधा काम कर सकते हो, इस तरह से काम करोगे। बात समझ में आ गई पूरी बात, फ्यूचर वैल्यू निकालने का और प्रेजेंट वैल्यू निकालने का। सर बहुत अच्छे से समझ में आ गया, गुड। आगे से टारगेट बना लेंगे कि कहाँ कैसे करना है, इसमें दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इस पर प्रैक्टिस करना है तो सर अगर इस पर हमको और प्रैक्टिस करना है तो आप सीए इंटर का कोई भी बुक ले लीजिए, इस पर प्रैक्टिस जरूरत नहीं है। जब क्वेश्चंस आएंगे तो हम करते जाएंगे, प्रेजेंट वैल्यू निकालना हमको आना चाहिए। ठीक है सर, तो आप कोई भी मेथड से करो, मैंने सब ये टेक्निक सबसे अच्छी मानी जाती है। हम आ, आने वाले प्रेजेंट वैल्यू हम ऐसे निकाला करेंगे, ठीक है। जब भी अलग अलग होगा डिवाइड वाले फॉर्मूले से करेंगे, जल्दी से सॉल्व हो जाता है। Okay sir, sir class over करेंगे बिल्कुल, बस एक बात और बची हुई है समझा देता हूँ, लास्ट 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 पक्का लास्ट। एग्जाम्पल नंबर फाइव, कैश इनफ्लो आ रहा रुपीज फिफ्टीन थाउजेंड पर एनम।
रेट ऑफ इंटरेस्ट है टेन परसेंट पर एनम। हर साल पंद्रह पंद्रह हजार रुपए मिलेगा, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार। अगर मैं कहता आपसे कि पांच साल तक मिलेगा तो आप क्या करते, आप लिखते पंद्रह हजार, प्रेजेंट वैल्यू निकालना होता आपको, अभी मैंने कहा नहीं है। और फिर क्या करते आप, प्रेजेंट वैल्यू ऐसे निकालते पंद्रह हजार इंटू प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर। आप क्या करते, कैलकुलेटर उठाते, one divided by one point one zero equal to एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, और फिर जीटी प्रेस कर देते और यहां लिख देते थ्री पॉइंट सेवन नाइन जीरो। अगर मैं कहता पांच साल नहीं दस साल तक मिलेगा तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। One divided by one point one zero करते कितने बार, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, और जीटी प्रेस करते सिक्स पॉइंट वन फोर फाइव, फिर लिख देते सिक्स पॉइंट वन फोर फाइव। ये काम करते। हाँ सर, अब मैं आपसे कुछ बोलने जा रहा हूं। कैश इनफ्लो हर साल मिलेगा पंद्रह हजार रुपए, ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट है टेन परसेंट पर एनम, आपको निकालना है प्रेजेंट वैल्यू। एक चीज बताना मुझे क्या कि ये पंद्रह हजार कितने साल तक मिलेगा? परपेचुअल, हमेशा मिलते रहेगा या फिर फॉरएवर। आप क्या करोगे? चलो मैं आपकी हेल्प करता हूं, हेल्प कर रहा हूं बेटे। Present value is equal to बोलो कितना, पंद्रह हजार मल्टीप्लाई किससे करेंगे, प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर। तो चलो पंद्रह हजार इंटू कितना, उठाओ कैलकुलेटर। सर उठाया कैलकुलेटर, अब बोलो, अब लिखो one divided by one point one zero equal to, sir कितने बार, ईयर तो बताओ, करते जाओ ना बेटे कैलकुलेटर में देखो पहला क्या दिख रहा, पॉइंट नाइन जीरो नाइन जीरो, फिर इक्वल टू करो कितना आ गया पॉइंट एट टू सिक्स फोर, फिर इक्वल टू कीजिए, क्या धीरे धीरे कम हो रहा है? हाँ, सेवन फाइव वन, फिर करो सिक्स एट थ्री। क्या ये कम होते होते एक समय ऐसा आ सकता है कैलकुलेटर में zero point zero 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 zero, उसके बाद तो कुछ नहीं बचा, और उसके बाद जीटी प्रेस करते हैं तो कितना आता है, यही तो फॉर एवर हुआ। अच्छा sir, equal to six two one equal to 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 equal to, करते जाओ करते जाओ करते जाओ करते जाओ, तो फाइनली मालूम है एक समय बाद क्या आएगा, zero point zero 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 zero. घर में आपके पास टाइम है, आप बिल्कुल करना। और फिर जीटी प्रेस करोगे तो मालूम आंसर क्या आएगा, टेन। आंसर क्या आएगा, टेन। It means कितना आ जाएगा ये, एक लाख पचास हजार।
हालांकि ऐसे नहीं किया जाता, मैं तो आपको बता रहा हूं फॉर्म। सर इसका तो डेरिवेशन है, बेटे डेरिवेशन छोड़ो, डेरिवेशन जिसका मुझको करवाना वो मैं करवा दूंगा। आपको क्या sir GP of infinite product वगैरह सब भूल जाओ, बस मैं आपसे बोल रहा हूं प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर ही निकालना है, बस करते जाना आप, कैलकुलेटर में आंसर आ जाएगा। लेकिन इसका एक फॉर्मूला है, फॉर्मूला क्या है वो लिखवा देता हूं नोट में। Note, if cash flows are receivable in perpetual, then present value of cash inflows is calculated as under present value of cash inflow is equal to cash inflow divided by rate. That's it. ठीक है जी, बात समझ में आई। बस रेट से डिवाइड कर दीजिए, टेंशन खत्म हो जाए। इसको बोलता परपेचुअल रिसिप्ट हो रहा है तो काम क्या करेंगे। अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूं तो इस क्वेश्चन में present value of cash inflow is equal to पंद्रह हजार डिवाइडेड बाय रेट कितना है दस परसेंट, आंसर आ जाएगा। सर इसमें कैलकुलेटर की ज़रूरत पड़ रही है आपको, सॉरी भाई गलती होगी, मेरा ध्यान कहीं और था। एक लाख पचास, ये एक लाख पचास हज़ार क्या है? अगर कोई बोले एक लाख पचास हज़ार, मैं बोलूँगा कि भैया पंद्रह हज़ार मिलेगा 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 फॉर एवर दस परसेंट के हिसाब से, तो प्रेजेंट वैल्यू कितना आ जाएगा एक लाख पचास हज़ार। ठीक है सर, वैसे कॉमन सेंस, कॉमन सेंस इतना है कि यार अगर मैं बैंक में एक लाख पचास हज़ार रुपये जमा करता हूँ, बैंक में एक लाख पचास हज़ार जमा करता हूँ और बैंक वाले से बोलता हूँ मुझे इंटरेस्ट कितना मिलेगा, बैंक वाला बोलता है दस परसेंट, तो बोलो कितना मिलेगा पंद्रह हज़ार। कब तक मिलेगा? जब तक पैसा जमा रहेगा। एक लाख पचास हज़ार लगाओ और जिंदगी भर पंद्रह हज़ार रुपये कमाते रहो, यही तो मतलब हुआ इसका। खैर ये बात खत्म हो गई। सर अगर रेट ट्वेंटी परसेंट होता तो यहाँ डिवाइड किससे होता है, ट्वेंटी परसेंट से हो जाता। ठीक है तो अभी आज की क्लास ख़त्म करते हैं, लंबी क्लास हो गई आज की, हमारी क्लास जनरली एक घंटे की रहेगी। तो प्रेजेंट वैल्यू फ्यूचर वैल्यू काफ़ी कुछ समझा। अब बचे हुए जो पॉइंट्स हैं ना उसमें टाइम नहीं लगेगा, तो अगली क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय। एक बार देख लेना भैया, प्रैक्टिस कर लेना सर, बस practice. Okay, thank you, thank you so much.